कि in गव ऑफ की वेलकुम टो डेली फूटबॉल मैडश। और काफ ही ज़दा क्रेजी ट्रान्सफर न्यूज्स जलूरी उसको पूर हम डिसक्रशन करते हैं। बार्सा की न्यूज्स के उपर डिसक्रशन करूंगा कि मार्केट में करना क्या चाहरी है बार्सा और क्या कर सकती है काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग न्यूज आ रही लेकिन सबसे पहले हम शुरू करते हैं पलीना की न्यूज से टू बाइन मुनिक देखें वेरी क्लोज है और आई थिंग यह डील एवेंचली हो जाएगी आपको पता है कि पिछला साल भी पलीना जो है वो और उनको डियम चाहिए बिकाज गुरेट्सका का कुछ समझ नहीं लग री और केमिक की भी कुछ समझ नहीं लग री कि वो रुकेंगे या नहीं रुकेंगे क्योंकि एक साल का कॉंट्रेक्ट है और बाइन के लिए काफी ज़दा डिसियोंस उन्होंने लेने है पलीना बारे में जो है वो चीज़ें सॉट आउट करनी है तो काफी चीज़ें लेकिन सबसे अच्छी न्यूज अभी बाइन के लिए है कि एक दियम उनको चाहिए था प्रॉपर डियम चाहिए और डैट इस पलीनिया फॉर बाइन मुनिक अब आ जाते हैं थोड़ी सी रियान में की है यह कि अम इनिकर ने उसके अंदर यह इंटरप्रेट किा गया कि उन्होंने कहा कि ब्शुर्पर तॉर्नमेंट की मिल रहा है ब्शुर्मुलियन तो और में जो है वो पॉर्टिसिपेट नहीं करेगी फीफा क्लभ बडी थी थी ना कि Arsenal को support मिल जाएगी खैर ऐसा नहीं होने वाला फिर फॉरन ही जो है वो रियाल मिडिट ने statement release की और उन्होंने का कि नहीं बहुत नहीं है विया रिली लूकर फ़वर्वर्ड तो रियाल मिडिट जो है वह विवा पैप ने कहा दिया भाई जो दर्वाजे जो हैं वो बनना है ठीक है बैक टू बार्सला उनसे स्टेट फ़वर्वर्ड कोशन पुछा गया देखे मुझे ना उन्होंने एक कोशन पुछा गया उन्होंने ऑनसर दे दिया जो उनको इस टेम लगए तो ओपोजिशन फैन्स इस टाइम हम बुलाएंगे आ जाएंगे भाई ऐसा नहीं होता है यार फुटबॉल के अंदर भाई वो बंदे को मतलब तेरा साल हो गया इतिंग बार्सला चोड़े वे उसने बायन के को मैनेज किया है वहाँ पे उसने टाइटल जिता है सिटी को उसने जो है वो प्रेमेर ली लिने का सोच रहा हो फुटबॉल से बस यह से चीव एफरी सिंग तो मुझे समझ नहीं लग रही कि बार्सा फैंस इतना जाता जिस बाती इसके उपर क्यों हो रहे हैं कि भाई उसने कह दिया कि मैं मैं डोर्स अ क्लोज हमें रिस्पेट करनी चाहिए भाई आप को जलील ग आते हैं यह चोड़ेंगे जोजी मिरीनो एक टाइम के बार टॉप टॉप मैनेजर थे उसके बाद उनने क्या किया कि जब उनसे चल्सी की स्पेशली जॉब गई थी ना उसके बाद उनने वेड नहीं किया वो थोड़ा सा वेड करते एवेंशली ऑपरचुनिटी को पतलब अगर आप step by step ठीक ना सोचें या फिर आप as a player भी मैं कहता हूँ as a manager भी कहता हूँ गर आप top पे finish ना करें तो चीज़ें worse हो सकती हैं आपके लिए ठीक है तो I think अगर वो यह सोच रही है तो इच में कोई बुरी बात नहीं है तो बार्सा फैंस इतने जजबाती न पहले मैं disclaimer दे दूँ कि चितनी भी news है बार्सा कुछ किसी को offer नहीं कर सकती बार्सा Sergio Roberto को भी अभी contract offer नहीं कर सकती ऑफर बेजी नहीं सकती official किसी भी player को जब तक बार्सा one ratio one rule के अंदर नहीं आती यह disclaimer है और इस हफते पता चल सकता है आपने देखा होगा टेबास में भी जो है इस हफते पता चल सकता कि बार्सा one ratio one rule में आएगी या नहीं आएगी अगर बार्सा आ जाती है या नहीं भी आती उसके यह disclaimer दे दिया अब हम targets को पर बात करते हैं लुइस दियास दो विंगर्स में दो विंगर्स की news आ रही है एक लुइस दियास और दूसरे निको लेकिन दोनों टार्गेट हैं दोनों realistic टार्गेट है मेरे मैं यह नहीं कहुंगा कि एक first टार्गेट है और को इसमें ऐसा नहीं है ठीक है दोनों टार्गेट हैं बार्सा के और काफी ज़्यादा news आ रही है अब देखते हैं कि बार्सा अगर अगर financial issues रहते हैं तो definitely Niko Williams is the choice अगर financial issues नहीं रहते तो then बार्सा has to decide कि उनको experience ज़्यादा चाहिए या पिर उनको एक young player ज़्यादा चाहिए जिसके पास pace ज़्यादा है तो यह एक technical decision है जो कि लेना जो इसमें eventually Hansi Flick की भी input होनी चाहिए definitely और I think Deco की भी input होगी तो यह दो choices है अब इसके लावा Joe Felix की news चल 60 million तो घंटा भी मेरा 60 million तो नहीं देना चाहिए ठीक है आप प्लीज एजेंट्स को खुश मत करें जौफ विलेक है तो बार्सा की strategy यह simple सी है कि यह main targets है अगर कुछ नहीं होता तो बार्सा loan की try करेगी 60 million तो कभी भी नहीं देगी केंसेलो का case भी same है कि बार्सा loan की try करेगी मुझे नहीं लगता बार्सा upfront fees देने वाली है और पैपने भी आज statement दी है कि we have to find a solution तो बार्सा की दोनों के बारे में strategy यह है के लोन होजे बहुत अच्छी बात है worst possible situation के अंदर हम यह strategy रखते हैं कि अगर यह नहीं हमारे पास wingers आते हैं तो कोई तो player चाहिए ना squad app के लिए तो फिर हम इनको loan के उपर रख लेंगे आज वाटी प्री सीजन हो सकता है करें बार्सा के साथ बार्सा कोशिच कर रही है कि उनको loan पे लेवर कुसन की उनको news आई थी 10-15-20 million euros में अब देखना है बार्सा उनको loan पे बेजना चाहती है उनको बेचना चाहती है लेकिन बार्सा उनको रखना नहीं फिलहाल चाहती ठीक है यह भी न्यूस है तो यह left wing की मैंने आपको strategy समझा दिया अब हम आते हैं डीम के उपर देखें डीम की अच्छा डीम से पहले हम फ्रीम पॉंग के उपर आ जाते हैं अभी recently environment है I don't think so आपके बाद जूलियन अरा हुँ है है उस साइट पर खेल सकते हैं उन्डे अलरड़ी कहलते हैं आपकी राइट सेंटर बैक या राइट बैक आप कह सकते हैं तो फ्रेम पॉंग इस विंग बैक ठीक है क्या आपको विंग बैक की जुरूत है अगर आप लमीन यम अच्छी सबसे फूटबाल वो कहलते हैं वो फूल बैक रोल के अंदर तो अगर आपकी स्टेजी है कि हम गुजे आपकी स्टेजी समया रही है ठीक है लेकिन अगर कंसेलो के ऊपर इस नों मेक एनी सेंस फिर आपके बिल्कुल भी प्राइटी नहीं होने चाहिए तो इफ फ्रेम पॉंग बहुत अच्छे प्लेयर है विंग डाक रोल के अंदर और उबिसली उस राइट साइट के उपर खेल सकते हैं और इलमीन यमाल को भी सपोर्ट मिल सकती है इवन रेस्ट भी मिल सकता है राइट इकने अल्सो प्लेयर लगती है इफ नॉट पंसेलो अब आज सेंड कर लेते हैं तो well and good they will stay otherwise they will put on the market अभी मैं यह कंसिडर कर रहा हूंगे फ्रेंकी डियॉंग विल साइन तो we need a player who can play with फ्रेंकी डियॉंग ठीक है गीडो रोड्रीगस की जो साइनिंग है वो रूल आउट हो चुकी भी है उसमें हांसिफलिक का भी रोल होसा है और फिने हो कि मुझे डबल क्रॉस किया मैं नहीं किस कलब में रूहां सथी रोबर्टो खैर लेट्स मूव और अब important बात फ्रेंकी डियॉंग फ्रेंकी डियॉंग के साथ वला player चाहिए अब मैं चाहता हूँ के फ्रेंकी डियॉंग को अगर आपने फुल अनलॉक करना है तो वो box to box रोल में है ठीक है जैसे अगर मैं ग्रोट्स का और किमिक करूं तो ग्रोट्स का box to box में similar profile नहीं है फ्रेंकी और ग्रोट्स का लेकिन मैं आपको logic explain करने ही कोशी कर रहा हूँ ग्रोट्स का जो है अब यह बात आपने बड़े ध्यान से समझनी है बार्सा फैंस ने कूंकि अ बार्ट का second choice possible नहीं third choice is gimmick because he used to stay at buying right तो आप कहीं नहीं वो फ्रेंकी को freedom मिल सकता है तो मेरी जो पहली priority है और I think बार्सा की एस पर रिपोर्ट जो पहली priority है वो किमिक ही है ठीक है अब बार्सा की strategy यह है कि किमिक हो जाए अगर financially possible wages भी वह जयता मांग रहे है अगर वो नही ही मारते तो अब ना मारें पहले मिकल मिरोनों का रहा था अब आ रहा है अब मैं उनकी profile देख रहा था आपके सामने भी है अब उनकी profile यह कि passing में बहुत अच्छी है बहुत अच्छी है लॉंग switches के अंदर भी बहुत अच्छी है बट अगेन मेरा जो perception है मैंने जो वीडिय ने खेलना है तो अगर उन्होंने box to box जाना है तो you need a player who can stay. I don't see that in Stiller, I don't see that in Mikkel Mirrenow. दोनों बहुत अच्छे player है, quality player है लेकिन वो role जो चाहिए बार्सा को उसके अंदर वो fit नहीं होते. तो बार्सा की strategy जो मुझे लग रही है वो यह है और Plasios is very close to Kemic, right? तो अगर Kemic नही तो मेरे साब से Plasios होने चाहिए, ठीक है? लेकिन बार्सा की strategy यह है कि वो 40-50-50 million की game है Plasios की और Kemic की. यह है 25-25-25-25-25 million की game Mikkel Mirrenow की और Stiller की. तो अगर वो plan A work नहीं करता तो बार्सा जाएगी plan B की उपर which can be Stiller or Mikkel Mirrenow. I still prefer Mikkel Mirrenow over Stiller. मैंने जितना उनकी profile देखी है, मैं मैंने देखी है, मुए Mikkel Mirrenow को prefer करता हूँ, लेकिन I think it should be Kemic. Kemic should be the priority, if not Kemic then it should be Plasios. बाकी जो top नाम है वो तो वैसे ही rule out रहना है, उनकी साथ लिंक ही नहीं है. यह मेरा opinion है, इस point को बहुत जरूरी है समझना, इस point को समझने की कोशिश करें आप सब. ठीक है? तो guys यह news च